Yes people, yes people, yes people, yes people. चलिए बिफोर स्टार्टिंग द लेक्चर, अब कैसा है यार कि एग्जाम में कुछ लिमिटेड समय बचा हुआ है, ठीक है। तो इस टाइम पे what are the things you need to focus on, ठीक है। ये मेरा वन वे कम्युनिकेशन है, टू वे नहीं है अभी, ठीक है। अभी मैं आपकी क्वेरीज नहीं ले रहा हूं, मुझे जो चीजें ऑलरेडी पता है कि स्टूडेंट्स फेस करते हैं उस बारे में बात कर रहा हूं, ठीक है ना। फोकस है, फोकस है। So I know every time when exams are near what are the issues generally student faces, and since this is तो भाई कोविड हैम्पर्ड टाइम चल रहा है जिसके अंदर आप बच्चों ने घर से पढ़े पढ़े बैठे बैठे लेक्चर्स लिए हैं, लेक्चर्स पढ़े हैं, तो आपके ऊपर थोड़ा सा और एक्स्ट्रा बर्डन हो जाता है। बट एक्चुअली ऐसा है कि ऑल ओवर इंडिया हर स्टूडेंट के लिए ऊपर सेम है, ऑल ओवर इंडिया हर स्टूडेंट के ऊपर सेम ही है। तो मोर और लेस क्या क्या चीजों से आप स्ट्रगल करते हो उस चीजों का मैं आंसर दे रहा हूं यहाँ पे। फोकस करना सबसे पहली चीज, सबसे पहली चीज I just address things one by one. First जो चीज एड्रेस करनी है वो ऐसी है यारो, ठीक है, कि अभी कैसा है यारो कि आप बच्चों का हर एक का अलग अलग स्टेटस है। कोई व्यक्ति जून में एक ग्रुप दे रहा है, कोई व्यक्ति जून में दो ग्रुप दे रहा है, कोई व्यक्ति दिसंबर में कुछ दे रहा है, तो हर एक व्यक्ति का एक अलग अलग आउटलुक चल रहा है, ठीक है ना। कि कोई जून में एक की तैयारी कर रहा है, कोई जून में दो की तैयारी कर रहा है, कोई दिसंबर में एक की तैयारी कर रहा है, दिसंबर में दो की तैयारी कर रहा है। What I want from you is do not change your decision again and again, and especially rather I should say, do not question your decision again and again. Do not question your decision again and again. कैसा होता है कि फॉर एग्जाम्पल कोई व्यक्ति ने प्लान किया हुआ है कि मैं मेरे सारे ग्रुप्स जून में दे रहा हूं, ठीक है, तभी उसका एक मित्र आता है, उसको कहता है और यार मेरे को तो लग रहा है मुझसे पढ़ाई नहीं होगी, मैं एक ही ग्रुप दे रहा हूं। सो what happens is कि आप भी बैठे बैठे सोचने लग जाते हो अरे यार मुझसे होगा या नहीं होगा, मैं भी एक ही दे देता हूं। So this is something you should avoid. Take a decision, take a decision, take a decision and then मतलब फ्रीज it up. उस डिसीजन को लेने में आपको दो तीन दिन लेना ले लो कि आपको चाहिए कि यार मैं डिसीजन नहीं ले पा रहा तो एक दो दिन का ब्रेक लेके मैं डिसीजन लूंगा, ठीक है, लेकिन once you taken a decision then do not change it again and again. कैसा होता है कि हर चार पांच दिन में हाँ यार ठीक है मैं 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 मैं, मैं सारे ग्रुप दे रहा हूँ जून में, ठीक है, एंड there after एकदम से कोई एक ने बोला अरे यार वो एक नहीं दे रहा, यार मैं क्या करूं मैं क्या करूं। अगर आप इस डिसीजन को बार बार क्वेश्चन करेंगे तो आपका पढ़ाई में मन ही नहीं लगेगा। आप ये बुक लेके पढ़ने बैठोगे और बुक लेके पढ़ने बैठते ही आपके दिमाग में यही थॉट आएंगे, अरे यार मैं एक दो दो दूं, मैं तीन दूं, क्या करूं क्या करूं, प्रोफेशनल के बच्चे हैं तो तीन दूं क्या करूं, एग्जीक्यूटिव के तो मैं एक दो दो दूं, ये थॉट ही आपको पढ़ने नहीं देगा, ये थॉट ही आपको पढ़ने नहीं देगा। तो what is the solution? The solution is simple, Decide and freeze. Decide करके उसको फ्रीज कर लो। मैं आपको क्या कह रहा हूं, उसको फ्रीज कर लो, बस बात खत्म हो गई। एक बार डिसीजन ले लिया, उसके बाद में it will not be questioned at all, जो होगा देखा जाएगा। मतलब ऐसा होगा नहीं, बट एक मानसिकता कैसे रखनी चाहिए, भाई मैं मेरा ये ग्रुप दे रहा हूं, मैं फेल होऊँगा तो भी चलेगा, बट मैं ऐसा दे रहा हूं, बात खत्म। So then nobody can question your decision and you yourself should not question your decision. होता कैसा है कि हम हमारा बहुत समय वेस्ट कर लेते हैं सिर्फ डिसीजन मेकिंग में। क्या करना है, एक दो दो दो, एक दो दो दो, एक दो दो, ये करो वो करो वो करो, इस डिसीजन मेकिंग में हम बहुत टाइम वेस्ट कर देते हैं। So once you have taken a decision, never ever think of changing it up. अभी ले लो डिसीजन ना, अभी ले लो, चाहिए तो एक दिन का ब्रेक लेके सोच समझ के डिसीजन ले लो। And nobody in the world can help you, help you in this decision, because आपको पता है आपकी प्रिपरेशन लेवल क्या, आपको पता है आप कितनी मेहनत करने के लिए रेडी हैं, ठीक है। So just decide and freeze. उसको बार-बार क्वेश्चन करना is going to waste a hell lot of time. उसको बार-बार क्वेश्चन करना is going to waste a hell lot of time. Understand very carefully. दूसरा एंगल सुनना मेरी बात को बहुत अच्छे से। पहला पॉइंट क्या बोला है, डिसाइड एंड फ्रीज। दूसरा एंगल ऐसा है यार, all over India thousands of students are going to write the examination, executive professional, ठीक है। Every time the passing percentage is more or less the same. Executive का पासिंग परसेंटेज भाई 10% के आसपास रहता है, प्रोफेशनल में ग्रुप वाइज अलग-अलग हो सकता है, तो पासिंग परसेंटेज हमेशा उतना ही रहता है। सर ये कैसे हो जाता है? कहने का मतलब है कि example, if 10,000 students are writing, writing what exam? If 10,000 students are writing the examination, 1000 will clear. ऐसा एक रेशियो है जो हर बार सेम ही रहता है। पेपर आसान है तो भी रेशियो ऐसा रहता है, पेपर डिफिकल्ट है तो भी रेशियो ऐसा रहता है। तो इससे हमें यह सीखना चाहिए कि भाई साहब as a student I have to ensure that I am in the top 5%, top 10%। If I am in the top 5-10% then I will comfortably be able to clear the examination. बात खत्म। अब यहाँ पे आप लोग क्या गलती करते हैं, जितना समय आप वेस्ट कर रहे हैं ना अपने सब सोचने में, डिसीजन मेकिंग में, उतना बाकी लोग आगे बढ़ रहे हैं। Each and every day should count. आपने 2 दिन वेस्ट कर दिए डिसीजन मेकिंग के, सर 2 दिन से दिमाग में यही चल रहा था और पढ़ाई नहीं हो रही थी, अंडरस्टैंड। आपने 2 दिन वेस्ट कर लिए, 2 दिन ये बाकी जनता आगे बढ़ रही है। Are you understanding? ऐसे समझो कि युद्ध का मैदान है, everyone is marching towards, everyone is marching towards a place, towards the mountain. तो जो पहले वहाँ पे पहुँचे उन्हें जीतना है, जो पहले वहाँ पे पहुँचे उन्हें ही जीतना तय है। तो आपने क्या करना है, आपने 2 दिन भी अगर रेस्ट कर लिया कि नहीं मैं पढ़ नहीं रहा हूँ, तो you have to understand कि बाकी लोग तो they are keeping on marching, right. So ensure that each and every day count, each and every day count, and hence एक भी दिन वेस्ट नहीं करना।
जो भी डिसीजन मेकिंग डिसीजन मेकिंग करके उसको फ्रीज कर दो। आप बार बार उस थॉट पे जाओगे ना, that is going to waste a lot of time. अब आप सोचो, अगर आपने स्मार्ट होके, अगर आपने स्मार्ट होके एक बार फ्रीज कर लिया, अब बाकी सब जनता तो टाइम वेस्ट कर रही है ना उस पर कि हाँ यार एक दो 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 क्या करूँ क्या करूँ, और आपने फ्रीज कर दिया है तो बाकी लोग शायद रेस्ट कर रहे हैं, रेस्ट कर रहे हैं मतलब सोच रहे हैं, और आप धीरे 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 आगे बढ़ रहे हो, तो कहीं ना कहीं you will get that advantage. तो हर वो व्यक्ति जो एकदम फोकस होके वो मछली की आँख में देख के भाग रहा है, मछली की आँख की स्टोरी पता होगी ना सबको, तो हर वो व्यक्ति जो मछली की आँख के हिसाब से उस भाग रहा है उसको मतलब ही नहीं है मेरा डिसीजन सॉर्टेड है, मैं आगे बढ़ रहा हूँ, तो वो व्यक्ति सक्सेसफुल होने वाला है। सो you to ensure कि जब बाकी लोग, बाकी लोग रुके ना, हमें नहीं रुकना है, हमने एक डिसीजन ले लिया, बात खत्म, now we do not have to waste time. अब आप लोग खुद ही रुके हो ना, ऐसा होता होगा ना, होता होगा ना, मुझे येस या नो बताना बस कि यार आप ये बुक लेके बैठते हो, जब शांति से पढ़ना चाहते हो तब ऐसे थॉट्स दिमाग में आते हैं और ऐसे थॉट्स में पढ़ने नहीं देते, और ये है बेवकूफी। ऐसे थॉट्स आते होंगे ना कुछ ना कुछ, और ऐसे थॉट्स हमें पढ़ने नहीं देते। You to ensure कि ऐसे थॉट्स को बिल्कुल वीड आउट कर दो, because आप समझो कि जब आप इन थॉट्स के साथ में बैठे हो ना तब बाकी लोग आगे बढ़ रहे हैं। बाकी लोग मतलब मैं ऑल ओवर इंडिया की बात कर रहा हूँ, सब लोग एग्जाम दे रहे हैं तो बाकी लोग आगे बढ़ रहे हैं। You to be very clear कि भाई साहब, and I am not saying in a, in a how do I tell you, इस वे में कि नहीं यार उनको पीछे रखना है हमको आगे नहीं, बट इस तरह से सोचने से the summary is each and every day should count. तो आपने क्या करना है भाई साहब, नहीं अब मेरा हो गया, मैंने मेरा डिसीजन ले लिया, बाकी जनता को टाइम वेस्ट करने दो डिसीजन मेकिंग में, मेरा डिसीजन हो गया, अब कोई मुझे कुछ भी बोलेगा मेरा डिसीजन चेंज नहीं होने वाला। सो इंश्योर फर्स्ट पॉइंट पे you take a decision and freeze, उस चीज को लेकर डेली टाइम वेस्ट करोगे तो you are certainly going to fail. अगर उस चीज पे आप बार बार सोच के टाइम वेस्ट करोगे you are certainly going to fail. ठीक है, so thousand students, uh, ten thousand writing, hundred will clear. So point यहाँ पर इतना सा है। सो पॉइंट, हाँ, जो बालक का ऑलरेडी सेट है ठीक है ना, बहुत अच्छी बात है, मैं उन बच्चों से बात करूँ जो कि थोड़े से भी कंफ्यूज होकर टाइम वेस्ट करते हैं। ठीक है, सो यहाँ पे आपका समरी क्या होना चाहिए, ध्यान ही रखना चाहिए, each and every day counts. आपने एक भी दिन वेस्ट किया ना तो ये आपको महँगा पड़ सकता है। Each and every day count. ठीक है भाई साहब, तो बिल्कुल ध्यान रखो कि अब ये सब सोचते सोचते में टाइम वेस्ट ही नहीं करना, अब मेहनत करने का टाइम आ चुका है, each and every day count. ठीक है, तीसरी चीज, structure your routine. Structure your routine से मेरा मतलब क्या है, एक फिक्स टाइम कर दो सोने का, एक फिक्स टाइम कर दो उठने का। फिक्स टाइम पे you have to sleep and fix time पे you have to get up. Now I will not recommend the time you should sleep, recommend the time you should get up. हर एक का अलग अलग है। कोई व्यक्ति अगर मान लो रात भर मेहनत करता है तो हो सकता है वो रात को थ्री ए एम पे सो रहा होगा and he is getting up exactly at seven A M.
तीन से चार, चार से पांच, पांच से छह, छह से सात, ये हो सकता है, हो सकता है। और फिर दिन में शायद से थोड़ा बहुत रेस्ट ले लेता होगा। हो सकता है कोई व्यक्ति जो रात को टेन पी एम पे सो जाता होगा और भाई साहब वो फोर ए एम पे उठ के पढ़ाई कर रहा है, उठ के पढ़ाई कर रहा है। So what I am trying to tell you, what I am trying to tell you कि you have to decide कि आप किस कैटेगरी में आते हैं, आप किस कैटेगरी तक पढ़ रहे हैं। एंड उसमें जैसे कि मैं एज ए स्टूडेंट, मैं ये कैटेगरी वाला आदमी हो गया कि भाई अपने टाइम पे सोना है और सुबह जल्दी उठ के पढ़ना चालू कर दो अनशन। So what I'm trying to say is you have to decide that which category do you fall in. And now I am not recommending you to take this category off कि यही कैटेगरी में सब लोग आओ। नहीं, आपको जिस चीज में आपको लगता है कि आपकी एक्चुअल पढ़ाई हो रही है वो पढ़ाई कर, वो पढ़ाई कर लो। So then organise your routine. मतलब हमारा बॉडी को अगर आप बोल दोगे ना पहले से कि इतनी बजे सोना है, सोना है, सोना है, तो ऑटोमेटिकली नींद आएगी। इतनी बजे उठना है, उठना है, ऑटोमेटिकली नींद खुलेगी। बट आप उसको चेंज नहीं कर सकते डेली बेसिस पे। अगर आप डेली बेसिस पे सोने का टाइम और उठने का टाइम चेंज करोगे तो आपकी बॉडी को प्रॉपर रेस्ट भी नहीं मिलेगा। तो एग्जैक्ट टाइम सेट कर लो। अब यार सुनो, हम भी इंसान हैं, ऐसा नहीं होगा कि सोएंगे और रोबोट सुप नींद आ गई, नहीं भाई, चिट्टी थोड़ी है अपन। So what, how it will work is दस बजे सोना है फॉर एग्जांपल, साढ़े दस, तो अब दस बजे जाके लेट जाओ, अब दस पंद्रह मिनट लगेंगे बट नींद आ जाएगी, बट नींद आ जाएगी। सुबह उठते टाइम भी इस टाइम पे उठना ही उठना है। अब अगर ये आपने जबरदस्ती एक हफ्ता कर लिया, if at all you done it compulsorily for a week, then आगे you can do it comfortably. So for a week the struggle is going to be really hard, but then it will be automatically structured. तो structure your routine, there has to be a fixed time to sleep, there has to be fixed time to get up. वो टाइम क्या रखना है आप डिसाइड करो, but it has to be fix. Daily basis पे उसको चेंज नहीं करना है, डेली बेसिस पे उसको चेंज नहीं करना। क्लियर है? तो जिसको लगता है कि मेरी रात में पढ़ाई हो रही है वो रात में पढ़ो, जिसको लगता है मेरी सुबह में पढ़ाई हो रही है सुबह में पढ़ो। Next, fourth, keep your mobile switched off for, हाँ, how do I structure, अगर सोते टाइम ऑन रखा है, for at least 12 hours a day. सुनना मेरी बात को, ये रूल बता रहा हूं अभी से, कम से कम दिन के 12 घंटे मोबाइल स्विच ऑफ होना चाहिए, कम से कम दिन के 12 घंटे मोबाइल स्विच ऑफ होना चाहिए। और ये सोते टाइम नहीं, जग रहे हैं जब अपन। देखो सुनो, एक व्यक्ति दिन के अंदर 24 आवर्स है, 24 आवर्स में से आप क्या 7 घंटे सो लिए, 24 आवर्स में से अगर आप 7 आवर्स भी सो लिए तो आपके पास कितने 17 आवर्स बचे, राइट? 17 नहीं 18 आवर्स बचे आपके पास, 18, हाँ 17 बचेगा तो 17 आवर्स आपके पास बचे। इन 17 में से 12 आवर्स के लिए तो मोबाइल ऑफ ही होना चाहिए। मैं आपको क्या समझा रहा हूं समझना, आज की तारीख में बीमारी क्या है? बीमारी यह है कि मोबाइल हम पढ़ाई करते हैं एकदम से मोबाइल को हाथ लगाना होता है, ओके हाँ ठीक है, हाँ ठीक है, हाँ ठीक है। मैं आपको क्या कह रहा हूँ, 12 घंटे मोबाइल बंद होना चाहिए। जैसे कि सुबह उठे, लेक्चर चालू हुआ, जो लेक्चर मोबाइल पे देख रहे हैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, लैपटॉप पे देख मोबाइल बंद करके रख दिया, सेल्फ स्टडी करने बैठे मोबाइल बंद करके बैठो।
आपको समझ में आएगा कि पढ़ाई कितनी फोकस्ड हो रही है, आपको समझ में आएगा आपकी पढ़ाई कितनी फोकस्ड हो रही है। होता कैसा है कि हम पढ़ते पढ़ते एक से उधर देखते हैं इंस्टाग्राम, यूट्यूब, और हमें समझ नहीं आता है how one video leads to other. पर कुछ भी देख रहे हैं भाई साहब, कुछ भी देख रहे हैं। एक आदमी है भाई यूएस का है, एक आदमी है मॉस्को का है, एक आदमी पता नहीं कहाँ का, फिलीपींस का है, और वो भाई इंडिया घूम रहा है, श्रीलंका घूम रहा है, उसके वीडियो देख रहे हैं हम लोग। हाँ हाँ क्या कर रहा है, और श्रीलंका, अरे this is in Sri Lanka, this is in India. अरे भाई हमें कोई मतलब नहीं है उस वीडियो से, हम जबरदस्ती देख रहे हैं। How it works is that one video leads to another, leads to another, leads to another, and you waste a hell lot of time. If you switch off your cell phone, I am telling you automatically your effectiveness would increase. देखो यार, मेरा काम है बोलना, आपको नहीं मानना मत मानो, बट मेरे को नहीं लगना चाहिए कि मैंने नहीं बताया बच्चे को। मैं हंड्रेड परसेंट बता रहा हूँ, ट्वेल्व आवर्स मोबाइल बंद करके बैठो, you will realise the difference in your studies, you will realise the difference in your studies. Clear है हम लोग? अरे कुछ भी, मैं आपको क्या कह रहा हूँ, इमेजिन नहीं कर सकते। वही कि ये हो गया, कुछ फूड ब्लॉगर के वीडियो देखे जा रहे हैं, अरे कि दिल्ली के इस बाजार के अंदर देखो ये चटनी ऐसे मिलती है, चाट उछाल उछाल के बनाता है, अरे ये डोसा फेंक फेंक के बनाता है। अरे भाई साहब क्या कुछ मतलब ही नहीं है उन चीजों का, कुछ मतलब ही नहीं है उन चीजों का। बट आपका क्या एक से एक, एक से एक, you don't even realise कि मेरा हाफ एन आवर वेस्ट हो गया। मोबाइल स्विच ऑफ करके पढ़ने बैठो, बारह घंटे के लिए मोबाइल स्विच ऑफ रहना चाहिए दिन भर में। तो इसका मतलब इफेक्टिवली तीन चार घंटे यूज कर पाओगे ना, ठीक है ठीक है ठीक है, टू स्टार्ट विद, ठीक है ठीक है, बारह घंटे के लिए मोबाइल स्विच ऑफ रहना चाहिए। Then अभी कैसे आप बुक लेके बैठते हो उतने अच्छे से पढ़ाई नहीं होती है। सो, इसका ऑब्जेक्टिव ये है स्टडी इफेक्टिवली। आपको कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा। मोबाइल रहता है ना तो आप इफेक्टिवली स्टडी नहीं कर पाते, और इरिटेशन भी होता है। जैसे कि आप बुक लेके बैठे पढ़ रहे हो, पंद्रह मिनट पढ़ाई किया, थोड़ा बहुत हुआ, फिर मोबाइल पे चले गए, पंद्रह बीस मिनट टाइम वेस्ट हो गया, फिर आपको लगता है यार यार ये तो एक घंटा हो गया और एक पेज भी नहीं हुआ, ये वो नहीं, ये वो नहीं, ये वो नहीं, वो नहीं, and then you start going in that tangent कि अरे यार ये तो कुछ समझ नहीं आ रहा है, मेरे को टाइम लग रहा है। तो ये सब आप खुद के लिए विशियस सर्कल क्रिएट कर देते हो। सो मैं अभी भी कह रहा हूँ, मोबाइल को एकदम स्विच ऑफ करके रखना है, स्विच ऑफ करके रखना है। Switching off is the only solution. ये सब बंद, फ्लाइट मोड कुछ नहीं, हम पागल हैं, फ्लाइट मोड पे मोबाइल को हाथ में लगा के चेक कर लेते हैं कुछ ना कुछ क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। स्विच ऑफ हो गया ना तो थोड़े दिन बहुत एकदम रेस्टलेसनेस लगेगी, बट उसके बाद में सब सॉर्टेड हो जाएगा, सब सॉर्टेड हो जाएगा। So ensure this thing, keep your mobile switched off at least 12 hours a day. Are we understanding? Simple. तो ये कुछ बेसिक चीजें हैं। अगर आपने, मैं भी इसमें कोई, मेरे को कोई बोलेगा ना कि सर शेड्यूल बना के दो, नहीं, कैसी बातें करो, आपके बच्चों के स्कूल के मैं शेड्यूल बना दूँ, आप अपना खुद का शेड्यूल बनाओ। लेकिन ये चार चीजें to start with, I am asking you to do it. ये चार चीजें आपने करनी है। और मैं क्या कह रहा हूँ, ऑर्गेनाइज करके करो, इसको चाहिए तो अपने कहीं पे लिख के करो, जैसे करना है करो, बट ये चार चीजें आपने अभी कभी करनी। अगर ये चार चीजें आप अभी इस मुकाम पे नहीं कर रहे ना, तो you will face hell lot of trouble later, you will face hell lot of trouble later. आप अंडरस्टैंड? ये कुछ बेसिक चीजें बता रहा हूँ, बहुत ज्यादा नहीं बता रहा हूँ। इसके अलावा एग्जाम के, जब एग्जाम के एक दिन पहले, जब एग्जाम शुरू हो रहे होंगे, तब मैं आपको एक और चीज सेपरेटली बताऊँगा कैसे आपने एग्जाम के तीन घंटे को हैंडल करना होता है। वहाँ पे भी गलती नहीं कर सकते, बट ये भी गलती यहाँ पे नहीं कर सकते। एंड I am telling you कि ये जो टाइम है ना, ये जिसने जीत लिया, ये जिसने ऑर्गेनाइज तरीके से यूज कर लिया, nothing in the world can stop him then, nothing in the world can stop him then. This is the time, this is the time. तो आपके ऊपर ही रहेगा कि भविष्य में you going to as in ये है ना कि हाँ बहुत अच्छा समय था, I enjoyed it, you going to remember this time in this fashion और और you going to regret this time. So this is the time, make it count, make it count, ठीक है ना यार? तो दिस इज द टाइम. अब समय आ चुका है कि आप लोग जी जान लगा के पढ़ना चालू कर दें। आलस हो गया, टाइम पास हो गया, ये सब अब बंद करने का टाइम हो गया। बिकॉज अगर अभी भी आपने बंद नहीं किया ना तो आप इतना रिग्रेट करेंगे बाद में जिसकी कोई लिमिट नहीं। और अभी अगर जी जान लगा दिया, मतलब you to throw yourself in के भाई हर एक चीज दे दी, दिन रात पढ़ाई कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। If you do that then nothing in the world, nothing in the world can stop you. So this is the time. And at the end of the day, I tell you, it is all students efforts which count. कि कितना स्टूडेंट एफर्ट लेने को रेडी है। तो दिस इज द टाइम. अगर आपने अभी पढ़ाई करना चालू कर दिया ना तो कोई दुनिया की ताकत आपको रोक नहीं सकता। लेकिन इट इज द टाइम. अभी भी अगर आप आलस में रहेंगे so then it is going to be difficult. और मैं आपको कह रहा हूँ ना कि लाइफ आसान नहीं है, हंड्रेड परसेंट खूब मेहनत करनी पड़ेगी, तीन चार महीने तो कम से कम खूब खूब मेहनत करनी पड़ेगी लास्ट के मुकाम में। लेकिन, लेकिन it is all going to be worth it. Mark my word. तो बात की जीवन, ये नहीं कहूँगा कि बाद में जीवन में परेशानियाँ नहीं आती, नहीं, परेशानियाँ हमेशा लाइफ में आती रहेगी, कुछ ना कुछ चलता रहेगा, but then you feel lovely at the time of result. जो रिजल्ट के दिन के मतलब गूजबम्प्स है ना, उस आप दीवाने हो जाओगे। Just think about that day ना, भाई सब रिजल्ट आ रहा है and you have cleared this level party, मतलब दिस इज फकिंग अमेजिंग। मतलब अपन कंपेयर ही नहीं कर सकते उस लेवल पे ये चीज, उस लेवल पे you can not imagine the feeling, right. जो प्रोफेशनल के बच्चे हैं ना, वो बच्चे फिर भी इमेजिन कर सकते हैं क्योंकि एग्जीक्यूटिव में देव सीन इट, एग्जीक्यूटिव में देव सीन इट, बट एग्जीक्यूटिव के बच्चे मैं आपको कह रहा हूँ ना, आप उस बारे में सोच भी नहीं पाओगे। एक अपने सिर से बहुत बड़ी चीज उतार दी गई है, ये फीलिंग आती है। It gives you a relief, एक रिलीफ फील होता है, एक रिलीव्ड फील होता है, हाँ डन, अब कुछ ना है। एंड I am telling you, मतलब उसको मैं वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर पाऊँगा जो उस रिजल्ट के दिन की फीलिंग होती है, रिजल्ट के दिन की फीलिंग होती है, वर्ड्स में एक्सप्रेस नहीं कर पाऊँगा ऐसा। एंड उसका आप फाउंडेशन या सी एस ई टी के रिजल्ट से कंपेयर मत करना कभी भी। फाउंडेशन या सी एस ई टी के रिजल्ट वर कैसा था कि झुंड का झुंड पास होता है ना, कि अपन सबने दिया सभी पास हो गए फाउंडेशन सी एस ई टी में। बट एग्जीक्यूटिव में ऐसा नहीं होता है। एग्जीक्यूटिव के अंदर मैं आपको बता रहा हूँ ना कि आपको समझ में आएगा ना दैट व्हेन यू सी ना that you will see fail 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 fail. Executive का रिजल्ट भाई साहब, when nine out of ten people are going to fail, तो आपको ऑल ओवर इंडिया सब फेल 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 ही दिखेंगे। और उसमें जो लोग क्लियर हो रहे हैं ना भाई साहब, उसका फील ही अलग है। और जो फेल हो रहे हैं उनको पता है उन्होंने गलती की, उन्होंने गलती की। तो it is this time when you have to start start. ये सही समय, अभी अगर मेहनत पे लग जाओ तो दुनिया की कोई ताकत आपको रोक नहीं पाएगी। लेकिन अगर अभी भी आप आलस और दूसरी चीज में रह गए ना, then you are going to really waste your time. तो क्या चार चीजें बोलिए, ध्यान रखो। सबसे पहली चीज डिसाइड एंड फ्रीज। अभी इस, अभी इसके आगे के टाइम पर इस करोगे भाई कि ये देना है वो देना है, डिसाइड एंड फ्रीज।
Each and every day count. ये इन थॉट में टाइम वेस्ट मत करो, हर एक दिन काउंट कर रहा है। आप जब मेहनत नहीं करो बाकी लोग कर रहे हैं, आगे निकल रहे हैं। यू टू एंश्योर कि भाई बाकी लोगों का टाइम वेस्ट करो, मुझे तो फिर भी मेहनत करते रहना। Third, structure your schedule, fix कर दो शेड्यूल, सोने का टाइम है, उठने का टाइम, एंड मोबाइल वोबाइल बंद करके बैठ जाओ पूरा, study effectively. Okay, these are basic things which I want to tell you. I'll be 110% talking to you again before the examination. ये कुछ चीज, कुछ चीजों का आपको बहुत केयरफुली ध्यान रखना है, बट अभी उस बारे में बात करके मतलब नहीं, अभी तो सेल्फ स्टडी का टाइम है, जी जान लगा दो, बस जी जान लगा दो। ओके, चलो कदम ध्यान रखो अपना, all the best and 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 just के बस भाई सिर्फ आपके ऊपर है, सिर्फ आपके ऊपर है। और एक और बात बता देता हूँ, अरे हाँ एक और बात बता देता हूँ, हमेशा आपको कुछ ना कुछ हिंड्रेंस आता रहेगा पढ़ाई में, हमेशा आएगा, हमेशा आएगा कुछ ना कुछ हिंड्रेंस। मतलब हिंड्रेंस मतलब क्या, बीकॉम के एग्जाम आ गए, um, आईसीएसआई में लॉग इन कर रहा हूँ कुछ प्रॉब्लम आ रही है, um, मेरे मोबाइल लैपटॉप में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, मेरे घर में कुछ प्रॉब्लम आ गई है, मैं बीमार हो गया हूँ, हमेशा कुछ ना कुछ एक हिंड्रेंस आएगा और आपका मन आपको क्या बोलेगा, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए फिर अपन पढ़ाई करेंगे, ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए फिर अपन पढ़ाई करेंगे, ये खत्म हो जाए फिर अपन पढ़ाई करेंगे। मैं आपको बता रहा हूं कभी वो चीजें खत्म नहीं होने वाली है। अभी के अभी से आपको जी जान लगा के पढ़ना, अभी के अभी से कुछ ना कुछ हमेशा जीवन में चलता रहेगा, कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हमेशा आती रहेगी। तो you can not, um, take a break for your studies कि हाँ ये खत्म हो जाएगा फिर पढ़ाई करूंगा, ये आपका मन आपको बोलता है जस्ट टू पोस्टपोन, कह रहे यार ये हो जाएगा फिर पढ़ूंगा, बीकॉम हो जाएगा फिर तू देख, ये हो जाएगा फिर, ये घर में शादी खत्म हो जाए, मैं बीमार हूं ना ठीक हो जाए, मेरे घर में जो बीमार है वो ठीक हो जाएंगे फिर देखते हैं। ऐसा नहीं, हमेशा कुछ ना कुछ चलता रहेगा। दिस इज द डे, आज ही शुरू करना है और आज से लग जाना। तो ensure you just follow it. Okay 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 okay, so just please take care of yourself और खूब सारा पढ़ो और खूब खूब आगे बढ़ो। All the best, bye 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 bye. नहीं गधो, लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं अपन गधो।